डाइबिटीज के मरीज करें हनुमान फल का सेवन तेजी से कम होगा ब्लड शुगर ब्लड शुगर कंट्रोल करने के लिए हनुमान फल का सेवन बहुत फाइदेमंद होता है जाने इसके फाइदे बलड शुगर को कंट्रोल करने के लिए आयोरवेदिक औश्यदियों का सेवन बहुत फाइदेमंद होता है आयोरवेद में भी कई ऐसे फल है जो डायबेटीज और बलड शुगर की समस्या में बहुत फाइदेमंद माने जाते हैं हम सभी तो आम, अंगूर, केला और सेव जैसे फल पताई है लेकिन क्या आपने हनुमान फल का नाम सुना है हनुमान फल दरासल एक कंटीला फल होता है जो नाम की तरह बहुत शक्तिशाली और फाइदेमंद होता है हनुमान फल का वैग्यानिक नाम अन्नोना मूरी काटा है जिसे अलग-अलग जगों पर अलग-अलग नामों से जाना जाता है इसका सेवन कैंसर से लेकर बलड शुगर कंट्रोल करने तक पहुत फाइदेमंद माना जाता है तो आएए इस वीडियो में विस्तार से जानते हैं कि बलड शुगर कंट्रोल करने के लिए हनुमान फल के फाइदे हनुमान फल तो वैसे कई गंभीर बिमारियों और समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए इस्तिमाल किया जाता है लेकिन खाने में बेहत सौधिश्ट हनुमान फल बलड शुगर को कंट्रोल करने में बहुत उपयोगी होता है हनुमान फल विटामिन C, Phytosterol, Tannin और Flavor Noids सही कई Antioxidant का भंडार होता है इसका फली नहीं पत्तिया भी अनेक औशदियों गुडों से भरपूर होती है हनुमान फल में मौझूद Antibacterial Good शरीर में मौझूद Infection और Vacteria को मारने का काम करते हैं बलड शुगर को कंट्रोल करने के लिए इसका नियमित रूप से सेवन बहुत फायदेमंद होता है हनुमान फल में Phytochemicals, Alkalide और Flavnol, Thiglyceride जैसे गुड पाये जाते हैं जो शरीर में glucose को कंट्रोल करने और insulin production को नियंतरित करने में बहुत फायदेमंद होते हैं बलड शुगर में कैसे करे हनुमान फल का सेवन शरीर में बलड शुगर को कंट्रोल करने के लिए रोजाना सुभे के समय हनुमान फल का सेवन करना चाहिए सुभे के समय इसका सेवन करने से दिन भर आपको एनरजी भी मिलेगी और शरीर का चया पचे भी ठीक रहता है हनुमान फल में मौझूद गुण शरीर में इंसुलिन रेजिस्टेंस को ठीक रखने में भी फाइदेमंद होता है इसके अलावा हनुमान फल की पत्यों का सेवन करने से भी आपको बलड शुगर कंट्रोल करने में फाइदा मिलता है हनुमान फल की पत्यों का काढ़ा बलड शुगर की समस्या में बहुत फाइदेमंद माना जाता है हनुमान फल का नियमित सिवन करने से ना सिर्फ बलड शुगर बलकि कई अन्य परिशानियों में फाइदा मिलता है इसमें मौजूद गुड और पोशक तातु शरीर को कमजोरी से बचाने का काम करते हैं इसके अलावा डाइट और लाइफ स्टाइल में जरूरी बदलाव कर आप इस समस्या से बच सकते हैं दोस्तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो ना तो खूब शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें धन्यवाद